स्वागत है दोस्तों आप सबका Female Cricket Spotlight में जहां हम आपके लिए Women's Cricket से लेटेस अबडेट्स लेकर आपे तो चलिए आज की कुछ खास खबरों पर डालते एक नज़र सबसे पहले हम बात करेंगे West Indies की Cricket West Indies ने इतियासिक Annual Contracts अवाड किये 14 female cricketers को ये इनिशेटिव पहली बार लिया गया है जिसका मकसद है कैरी बेर्म में Women's Cricket का निरंतर विकास हो अब Contracted Digital Players की कूल संक्या 104 हो गई है और जब Senior और Academy Players को मिला दिया जाए तो 144 contracts distributed किये गये है अब चर्चा करते है Women's Big Bash लिग की है चौता मैच Sydney Thunders और Hobart Hurricanes के बीच खिला गया था तो जीत कर Thunder ने गेम बाजी का फैसला किया Hurricanes को एक धीमी शुरुवात मिली लेकिन Nicola Carey ने 52 run बनाया और उसरी के चलते Hurricanes ने 20 ओर में 141 run बनाया Thunders के सामने 142 run का लक्षा था Thunders के लिए समन्दा बेट्स ने शांदार गिम बाजी करी और तीन विकेट चटका है लेकिन Thunders को एक सादारन शुरुवात मिली जब चमारी अट्टा पट्टू पहले गिम पर आउट होगे Hurricanes ने और प्ले में तीन विकेट चटका है और उसरी के चलते Thunders बैक फूट पर चला गया लेकिन फीबी रिच्पिल्ड ने इनिंग्स को संबाला जिसमें उन्होंने 51-1 बन बनाए लेकिन उनकी विकेट 14 वे ओवर में चली गई जब हेदर गाम ने उनको आउट किया और उसरी के चलते हरीकेंस की जीत की राह आसान कर दी थंडर की टीम 110 सर्ण पर सिमेट गई और उसरी के चलते हरीकेंस ने मैच जीता निकोला कैरी को अपने अल्राउंड प्रदर्शन के लिए प्लेयर ऑफ दा मैच चुना गया तो यह ती आज की खबरे फिर मिलेंगे फिमेल गईट स्पोटलाइट में कुछ नए अब्डेट्स के साथ